EXAM21 के प्लेटफॉर्म पर आपका welcome है। इस भाग में हम लोग मॉडर्न इंडिया के इम्पॉर्टेंट फैक्ट्स का पर डिस्कस करेंगे, यानी महत्वपूर्ण तथ्यों को हम लोग देखेंगे। और यह जो फैक्ट्स हैं, तथ्य हैं, यह भारत के गवर्नर जनरल और वायसराय से संबंधित हैं और यह एग्जाम में हमेशा पूछे जाते हैं। तो आइए इन भारत के गवर्नर जनरल और वायसरायों की लिस्ट हम लोग देखते हैं और उस पर डिस्कस करते हैं। भारत के गवर्नर जनरल, तो यह है भारत के गवर्नर जनरलों की लिस्ट जो एग्जाम के दृष्टिकोण से बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो आइए हम लोग इनको प्रारंभ करते हैं। और भारत के गवर्नर जनरल जो फर्स्ट भारत के जो गवर्नर जनरल थे, यानी प्रथम भारत के गवर्नर जनरल वह विलियम बेंटिंक थे। ओके, और यहाँ पर ध्यान रखना है कि इनका जो शासनकाल था, टाइम पीरियड था, 1833 से 1835 तक था। और 1833 का जो चार्टर एक्ट था, यानी अधिनियम था, इस अधिनियम के द्वारा जो बंगाल के गवर्नर जनरल का जो पद था उसे समाप्त कर दिया गया और उसके स्थान पर भारत के गवर्नर जनरल के पद को क्रिएट किया गया और इस पद पर लॉर्ड विलियम बेंटिंक की नियुक्ति की गई। इस प्रकार भारत के प्रथम governor general Lord William Bentinck थे। ओके, और यह बंगाल के अंतिम गवर्नर जनरल भी थे, इस बात को ध्यान रखना है। इसके बाद आते हैं Charles Metcalfe. Charles Metcalfe Lord William Bentinck के पश्चात भारत के गवर्नर जनरल बनते हैं 1835 से 1836 तक इनका कार्यकाल था। अगले हैं लॉर्ड ऑकलैंड। लॉर्ड ऑकलैंड का कार्यकाल 1836 से 1842 तक था। इसके पश्चात लॉर्ड एलनबरो, इनका शासनकाल है 1842 से 1844 तक। इसके बाद लॉर्ड हार्डिंग भारत के गवर्नर जनरल के पद पर नियुक्त होते हैं। इनका कार्यकाल है 1844 से 1848 तक। इसके बाद आते हैं लॉर्ड डलहौजी। लॉर्ड डलहौजी का शासनकाल 1848 से 1856 तक है। तो इन गवर्नर जनरलों की लिस्ट में लॉर्ड डलहौजी का स्थान बहुत ही इम्पॉर्टेंट है और यह लॉर्ड डलहौजी भारत में ब्रिटिश सरकार के साम्राज्य के विस्तार करने के रूप में जाने जाते हैं और इन्होंने कुछ इम्पॉर्टेंट इनका जो कार्य था हम लोग उस पर डिस्कस करेंगे, शेष हम लोग इनके टॉपिक में डिस्कस किया जाएगा। इन्होंने डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स यानी हड़प नीति प्रारंभ किया था। हड़प नीति से तात्पर्य था जो भारतीय रियासत थे यानी राजा थे उनके साम्राज्य को ब्रिटिश साम्राज्य में मिला रहे थे और मिलाने के लिए जो पॉलिसी अडॉप्ट किए थे वह गोद निषेध प्रथा, यानी जिन राजाओं के पास पुत्र नहीं थे, संतान नहीं थे, तो उन्हें गोद लेने पर रोक लगा दिए थे, जिसके कारण ही अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का एक कारण बना था। तो लॉर्ड डलहौजी के समय में अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह भी हुआ था, यह इम्पॉर्टेंट है। और इसके बाद लॉर्ड डलहौजी के पश्चात आते हैं Lord Canning. Okay, Lord Canning 1856 से अठारह सौ अंठावन तक थे। अगले तरफ आगे बढ़ते हैं हम लोग लिस्ट पर, यानी भारत के वायसराय की तरफ बढ़ते हैं। अब क्या है कि भारत के वायसराय के लोगों को हम लोग देखेंगे तो इस पर जो है लॉर्ड कैनिंग की नियुक्ति अठारह से अठारह तक इनका कार्यकाल था। तो इस प्रकार भारत के वायसराय, जो प्रथम वायसराय थे लॉर्ड कैनिंग थे, लॉर्ड कैनिंग थे और अठारह में इस पद पर इनकी नियुक्ति की गई। यहाँ पर इम्पोर्टेंट यह है कि लॉर्ड कैनिंग भारत के अंतिम गवर्नर जनरल भी थे और भारत के प्रथम वायसराय भी थे। अठारह अठारह का जो विद्रोह हुआ था वह लॉर्ड कैनिंग के ही समय में हुआ था और अठारह में जो एक्ट आया, अधिनियम आया, वह इस अधिनियम के तहत भारत के गवर्नर जनरल के पद को समाप्त करके वायसराय के पद को क्रिएट किया गया और इस पद पर लॉर्ड कैनिंग की नियुक्ति की गई। इस प्रकार भारत के प्रथम वायसराय लॉर्ड कैनिंग थे और इनके समय में अठारह का विद्रोह इंड हुआ था, यानी समाप्त हुआ था और यह भारत के प्रथम वायसराय बने। बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इसके बाद है एल्गिन फर्स्ट। एल्गिन फर्स्ट अठारह से तिरसठ तक थे। इसके बाद आते हैं जॉन लॉरेंस अठारह से अठारह सौ उनहत्तर यानी 69 तक। इसके बाद अगले वायसराय हैं लॉर्ड मेयो अठारह सौ उनहत्तर से अठारह सौ बहत्तर तक। इसके बाद लॉर्ड नॉर्थ ब्रुक अठारह सौ बहत्तर से अठारह सौ छिहत्तर तक इनका कार्यकाल था। इसके बाद लॉर्ड लिटन आते हैं अठारह सौ छिहत्तर से अठारह सौ अस्सी तक इनका कार्यकाल था। इसके बाद लॉर्ड रिपन आते हैं, लॉर्ड रिपन अठारह सौ अस्सी से अठारह सौ चौरासी तक इनका शासनकाल था। अगले वायसराय की ओर हम लोग बढ़ते हैं। अगला वायसराय है लॉर्ड डफरिन। लॉर्ड डफरिन अठारह सौ चौरासी से अठारह सौ अट्ठासी तक। अब लॉर्ड डफरिन के समय में जो एक इम्पॉर्टेंट कार्य हुआ था वह भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना हुई थी और भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना अठारह सौ पचासी में हुई थी और बम्बई में। ओके, तो यह बहुत इंपॉर्टेंट है। लॉर्ड डफरिन के समय में ही भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना हुई थी। इसके बाद आते हैं लॉर्ड लैंसडाउन अठारह सौ अट्ठासी से अठारह सौ चौरानवे। इसके बाद आते हैं लॉर्ड एल्गिन सेकंड, एल्गिन द्वितीय अठारह सौ चौरानवे से अठारह सौ निन्यानवे। इसके पश्चात लॉर्ड कर्जन भारत के वायसराय के पद पर नियुक्त होते हैं। अठारह सौ निन्यानवे से 1905 तक इनका शासनकाल था और लॉर्ड कर्जन के ही समय में 1905 में बंगाल का विभाजन हुआ था। यह भी बहुत इंपॉर्टेंट है इतिहास में और इन्हीं के समय में बंग भंग आंदोलन चला था। इसके बाद आते हैं लॉर्ड मिंटो सेकंड 1905 से 1910 तक। इनके समय में 1906 में मुस्लिम लीग की स्थापना ढाका में हुई थी, तो यह इम्पॉर्टेंट है। और इन्हीं के समय में 1909 का अधिनियम आया था और इसी अधिनियम के तहत मुस्लिम वर्ग के लिए अलग निर्वाचन क्षेत्र की व्यवस्था की गई थी। अगले वायसराय आते हैं लॉर्ड हार्डिंग 1910 से 1916। इन्हीं के समय में राजधानी कलकत्ता से दिल्ली स्थानांतरित की गई थी। यह एग्जाम में पूछा जाता है, बहुत इंपॉर्टेंट है। और इन्हीं के समय में फ़र्स्ट वर्ल्ड वार यानी प्रथम विश्व युद्ध का प्रारंभ हुआ था 1914 में। ओके, आगे बढ़ते हम लोग आते हैं लॉर्ड चेम्सफोर्ड। लॉर्ड चेम्सफोर्ड का शासनकाल बहुत ही इंपॉर्टेंट है भारतीय इतिहास में। इनका शासनकाल 1916 से 1921 तक था। इन्हीं के शासनकाल में महात्मा गांधी जी द्वारा भारत में पहला सत्याग्रह चंपारण में प्रारंभ किए थे 1917 में। ओके, और इन्हीं के समय में 1918 में प्रथम विश्व युद्ध समाप्त हुआ था। इन्हीं के समय में 1919 का अधिनियम आया था और इन्हीं के समय में 1918 में खिलाफत आंदोलन भी प्रारंभ किया गया था। और लॉर्ड चेम्सफोर्ड के ही समय में 1919 में 13 अप्रैल 1919 को जालियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था और इन्हीं के समय में गांधी जी द्वारा 1920 में असहयोग आंदोलन प्रारंभ किया गया। तो, तो ये सब लॉर्ड चेम्सफोर्ड का शासनकाल बहुत ही इंपॉर्टेंट है ओके एग्जाम के दृष्टिकोण से। आगे बढ़ते हैं हम लोग अगले वायसराय की ओर। लॉर्ड रीडिंग 1921 से 1926 तक इनका शासनकाल था ओके। और इसके बाद आते हैं लॉर्ड इरविन। अब यहाँ पर लॉर्ड रीडिंग के ही शासनकाल में चौरी चौरा की घटना हुई थी फरवरी 1922 में और इस घटना के पश्चात गांधी जी असहयोग आंदोलन को वापस ले लिए थे। इसके बाद आते हैं लॉर्ड इरविन 1926 से 1931 तक ओके। इसके बाद इन्हीं के समय में गांधी जी द्वारा 1930 में सविनय अवज्ञा आंदोलन प्रारंभ किए थे। गांधी जी का जो 6 अप्रैल 1930 को दांडी मार्च हम लोग इतिहास में यह तिथि पढ़ते हैं तो गांधी जी द्वारा प्रारंभ किया गया था। उस समय लॉर्ड इरविन वायसराय थे ओके। और इन्हीं के समय में गोलमेज सम्मेलन भी हुआ था, प्रथम और द्वितीय गोलमेज सम्मेलन। अगले वायसराय हैं लॉर्ड वेलिंगटन 1931 से 1936 तक ओके। इनके समय में तीसरा गोलमेज सम्मेलन का आयोजन लंदन में किया गया था। इसके पश्चात है Lord Linlithgow. Lord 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 Linlithgow 1936 से 1943 तक। इन्हीं के समय में द्वितीय विश्व युद्ध प्रारंभ हुआ था उन्नीस सौ उनतालीस में द्वितीय विश्व युद्ध प्रारंभ हुआ था ओके। और इन्हीं के समय में 1942 में क्रिप्स मिशन भारत आया था। इसके बाद आते हैं लॉर्ड वेवल। लॉर्ड वेवल 1943 से 1947 तक थे ओके। और इन्हीं के समय में 1945 में ही क्या हुआ था, द्वितीय विश्व युद्ध समाप्त हुआ था या इंड हुआ था। इसके बाद आते हैं हम लोग लॉर्ड माउंटबेटन, भारत के अंतिम जो वायसराय थे लॉर्ड माउंटबेटन साहब थे 1947 से 1948 तक इनका शासनकाल था। और इन्हीं के समय में भारत क्या हो गया था, स्वतंत्र हो गया यानी आज़ाद हो गया। और आज़ादी के पश्चात लॉर्ड माउंटबेटन भारत के स्वतंत्र भारत के प्रथम गवर्नर जनरल भी बनाए गए थे ओके।
तो यह इंपॉर्टेंट है और इनके पश्चात भारत के सी राजगोपालाचारी को भी गवर्नर जनरल के पद पर नियुक्त किया गया था। इस प्रकार दो तरह से क्वेश्चन पूछता है, स्वतंत्र भारत के प्रथम गवर्नर जनरल तो लॉर्ड माउंटबेटन होंगे और स्वतंत्र भारत के प्रथम भारतीय गवर्नर जनरल तो सी राजगोपालाचारी होंगे। तो यह वायसराय की लिस्ट थी और आप लोग इनको अच्छे से देखिएगा। फिर हम लोग इम्पॉर्टेंट फैक्ट्स के साथ मिलते हैं अगले भाग में। तब तक के लिए धन्यवाद।